अब तक तो हमने ये कहते सुना था कि बलिया में घरबा तो कावनाबाद के डरबा लेकिन अब ये कहावत बलिया के ही रहने वाले आजै सिंग पर चरितार्थ हो रही है रहने वाले हैं बलिया के उपर से ये यूपी पूलिस में है इनके सरीर पर यूपी पूलिस की वर्दी है गोरखपूर सहर में गोरखछनाथ मट्ठ पर इनकी तैनाती है आखिर ये क्यों डरें किसी से जी हाँ आप तक यूपी में योगी सरकार भूम आपियाओं के खिलाब तो बहुत बड़े एक्षन में दीख रही है और हर जगा बाबा का बुल्डूजर चल रहा है वहीं गोरखपूर मट्पर तैनात सिपाही अजय सिंग अपने बाबा के दम पर पलिया में एक्षन में दीख रहे है जहां पलिया में लखनापार गाओं में प्रवनात गुपता की बनी बनाई मकान पर अपना ताला जड़ दिया है ताला जड़ने के बाद सिपाही अजय सिंग पूरी तरह से प्रभुनात गुप्ता के मकान पर कब्जा जमा चुके है पिडित परिवार ने सिकंदर पूर्थाना से लेकर और S.D.M. तक गुहार लगा चुका है लेकिन इन अधिकारियों ने गुहार लगाने के बाद भी इनको इनकी नहीं सुनी है इसको लेकर कि आज तमाम संगठनों ने मिलकर पिडित परिवार के साथ खड़े होकर मुख्यमंत्री से लेकर और महा महिम राजपाल महोदय तक अपनी बात पहुँचाने के लिए डियम से मुलकात किया है अब यह देखना यह होगा कि क्या योगी सरकार में मठ परतैनात सिपाही के खिलाब मुख्यमंत्री योगी आदितनात का इस भूमापिया पर बुल लोजर चलता है या या जोगी सरकार में ऐसे भूमापियाओं का खिल चलता रहेगा बलिया से इंडिया पोस्ट न्यूज के लिए संजय कुमर तिवारी के रिपोर्ट और उसको एक साथ पहले बनवाए शाफाई उठाई अभी नहीं हुएते हैं क्या हुआ है फिर क्या हुआ है सताई सताई तारीक को अजय सिंग द्वारा ताला तोल करके हमारा अपना तवा लगा दिया जाया आजयसिंग कहा हुए एक शिपाही है जो कि मढ़वरात है किस मढ़वरात गुरुकू मढ़वरात तो अपने कई तरहिर या अभीत क्या पकर रहे कई कुछ नए नहीज़ मिला हमको जाए कहा कहा यह कहा को घ्राने गए यह द्यम किया गए द्यम फाप करें करने हैं करने हैं कि हमको रहत नहीं हुआ है कि अभी आप लोग किन से मिले हैं किसको दिये हैं यहां क्या करने आए हैं अपने ही मांग करने हैं कि हम इमकान का साथ तुरवाया जाए हम चाजी दे अभी यह पत्र आपने किसको वह भेजा है कहां कहां हर जगा बेजिए हैं कि मुख मंतिर के वेज़े हैं मुझी जी कि यहां बेज गया है साजी कि यहां बेज गया है मैं लक्षमण गुप्ता यहां का बलिया का बैपारी हूं और आज मामला है कि सिकंदर पूर्थाना छेतर के परहुनाद गुप्ता के मकान पर मानिय मुख मंतिरी जोगी जी के मठका सिपाही अजे सिंग द्वारा उनके मकान पर 27 तारी को बंद कर दिया गया जिसके लिए परहुनाद गुप्ता दरदर भटकते रह गए और आज तक भटकते हैं और मानिय मुख मंतिरी जी को के नाम से कड़ी दरजो नों पत्र भेजा गया जिलादिकारी के माध्यम से आज पत्र दिया गया है आज मुख मंतिरी जी को और राजपाल महदय को पत्र भेजा गया है और जिलादिकारी और पुलिस अधिक्षा को और ठाना इंचार से कोई कोहने का कोई मतलब ही नहीं रगया है इसलिए मैं कहाना चाहता हूँ आज पूरा आज हम लों मांग करने के लिए हैं कि तत्काल उनका मकान का ताला नहीं खुला तो हम लोग बड़े पैमाने पर बलिया जनपत को ठप करने का काम करेंगे पूरा जनपत को बंध कराने का वैफारी समाज आज आहत में है पीडित है परसाल है कि बैफारी समाज के लोग किसके दरबाजे जाए आज परसाल है और इसलिए कहना जाता हूँ आज रणिती बन करके और तमाम विभिन राजनेतिक दल के लोग सभी पार्टी के लोग आज यहाँ इसमें समझता हूँ CPI, CPI, माले और कर्मिनिस पार्टी से लेकर के समाजबादी पार्टी और भारती जनता पार्टी के कई ऐसे नेता है जो इनसाफ पसंद लोग है सब लोग आ जाये हैं परमुनादी गुपता को नाई दिलाने के लिए इसलिए हम जिनादेकारी के मादम से मानिय मुखबंतरी जिसा आगरा करना चाहता हूँ आज परमुनाद गुपता को इनसाफ दिलवाइए क्योंकि आप जहां तो करमल हो रहा है जहां कब्जा हो रहा है अप बुल्डो ज़र आपका चला है और दिन देहारे आपका सिपाए बलिया जन्पत में आपके नाक के नीचे आज यहां परमुनाद गुपता को माकान में दीन के दीन के दो बजे दीन में ताला बंद करके को अरे का मकान मेरा है हम तो कहा हमने कि पूरा जन्पत इस बात का गवाह है पूरा इथाना सिकंदर पूर इस बात का गवाह है जर्रा जर्रा गाओं गाओं में इस बात को पता कराया जा वो मकान प्रमुनात गुपता कहा है जो अपने खुद तमाम अनाधिकरी तुरुप से जमीन को कबजा किये हैं उनके जमीन कबजा करने की आदी यह नियत बन गई है और जोगी जी का होड़िंग लगा करके कबजा करने का जो काम कर रहे हैं मैं समयता हुँ गलग गलत और सरा सर अन्या है इस तरीका काम करते हम ल और उन्होंने जो जमीन कबजा करने का काम अपने मकान में मिलाने का काम कर रहे हैं